बात करेंगे जीव विज्ञान विषय से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के बारे में। तो सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन खाने योग्य कवक है? ऑप्शन है म्यूकर, पेनिसिलियम, अगेरिकस या फिर राइजोप्स। तो सही आंसर है अगेरिकस। अगेरिकस एक खाने योग्य कवक होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एलएसडी किससे प्राप्त होता है? ऑप्शन है जीवाणु से, कवक से, टू फोर डी से या फिर अल्कोहल से। सही ऑप्शन है कवक से। एलएसडी कवक से प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विस्तृत स्पेक्ट्रम प्रतिजैविकी किससे उत्पन्न होते हैं? ऑप्शन है स्ट्रेप्टोमाइसीज, स्पर्जिलस, पेनिसिलियम या फिर बेसिलस। सही उत्तर है स्ट्रेप्टोमाइसीज। इससे प्रतिजैविकी उत्पन्न होते हैं जो कि स्पेक्ट्रम होते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्ट्रेप्टोमाइसिन को किसने पृथक किया था? ऑप्शन है ल्यूवेन होक ने, बर्कहोल्डर ने, ए फ्लेमिंग ने या फिर वॉक्समैन ने। सही उत्तर है वॉक्समैन। अगला क्वेश्चन देखते हैं, टिक्का रोग किसमें होता है? बताना है जो टिक्का रोग होता है वो किसमें होता है। ऑप्शन है चावल में, ज्वार में, गन्ना में या फिर मूंगफली में। सही ऑप्शन है मूंगफली। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गन्ने में लाल सड़न रोग उत्पन्न होता है। बताना है जो गन्ने होते हैं उसमें लाल सड़न रोग किसकी वजह से उत्पन्न होता है। ऑप्शन है जीवाणुओं द्वारा, विषाणुओं द्वारा, कवकों द्वारा या फिर नेमेटोड द्वारा। सही उत्तर है कवकों द्वारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामान्य खाद्य छत्रक क्या होता है? बताना है जो सामान्य खाद्य छत्रक होता है वो क्या होता है। ऑप्शन है कवकीय बीजाणुओं का पुंज, कवक तंतु हाइपा का प्रकार, कसकर ठटा ठसा ठस भरे कवक जाल या फिर अलैंगिक बीजाणु पैदा करने के लिए प्रयुक्त संरचना। सही उत्तर है कसकर ठसाठस भरे कवक जाल। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मशरूम क्या है? ऑप्शन है कवक, पौधा, पशु या फिर बैक्टीरिया। सही उत्तर है कवक। मशरूम एक कवक होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रथम वियुक्त प्रतिजैविकी कौन सा था? ऑप्शन है टेरामाइसिन, नियोमाइसिन, पेनिसिलिन या फिर स्ट्रेप्टोमाइसिन। सही उत्तर है पेनिसिलिन। ये जो है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने इसकी खोज की थी और ये सबसे पहला एंटीबायोटिक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एथलीट फुट नामक बीमारी किससे उत्पन्न होती है? ऑप्शन है जीवाणुओं से, कवकों से, प्रोटोजोआ से या फिर निमेटोड से। सही उत्तर है कवक। जो एथलीट फुट होता है वो होता है कवकों के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक कवक एवं उच्च पादप की जड़ों के बीच उपयोगी कार्यात्मक संबंध को दर्शाता है? ऑप्शन है जैव उर्वरक, कोरेलाइड जड़, लाइकेन या फिर माइकोराइजा। तो आंसर है माइकोराइजा। उच्च पादप की जड़ों में जो कवक होते हैं वो एक सहजीवी संबंध दर्शाते हैं, इसको बोलते हैं माइकोराइजा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एफ्लाविस किससे बनते हैं? ऑप्शन है कवकों से, जीवाणुओं से, शैवालों से या फिर विषाणुओं से। तो एफ्लाविस बनता है कवकों से। अगला क्वेश्चन देखेंगे, डबल रोटी के निर्माण में किस कवक का प्रयोग किया जाता है? बताना है जो डबल रोटी होती है उसके निर्माण में किस कवक का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन है एसिटोबैक्टर, पेनिसिलियम, सैक्रोमाइसीज या फिर एस्परजिलस का। आंसर है सैक्रोमाइसीज। अगला क्वेश्चन देखेंगे, लाइकेन जो एक नग्न चट्टान पर पारिस्थितिकी अनुक्रम को प्रारंभ करने में सक्षम है, वास्तव में किसके सहजीवी साहचर्य हैं? बताना है जो लाइकेन होते हैं वो किसके साहचर्य सहजीवी हैं, वो किससे मिलकर बने होते हैं? तो शैवाल और जीवाणु, शैवाल और कवक, जीवाणु और कवक या फिर कवक तथा मोस। तो जो लाइकेन होते हैं वो मिलकर बनते हैं शैवाल तथा कवक के सम्मिश्र से। तो सही उत्तर है शैवाल तथा कवक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से क्या SO2 प्रदूषक का सूचक है? ऑप्शन है ब्रायोफाइट, लाइकेन, टेरिडोफाइट या फिर शैवाल। सही उत्तर है लाइकेन। लाइकेन जो होते हैं वो SO2 के सूचक होते हैं, प्रदूषण सूचक वो होते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, लिटमस किससे निकाला जाता है? जो लिटमस पत्र होता है वो किससे निकाला जाता है? ऑप्शन है हल्दी से, सिनकोना की छाल से, लाइकेन से या फिर मशरूम से। तो लिटमस जो अम्ल और अक्षारों का रंग बताते हैं, पीएच मान बताते हैं, वो पेपर उसको लिटमस बोलते हैं, वो प्राप्त किया जाता है लाइकेन से। अगला क्वेश्चन देखेंगे, लाइकेन में कवक और शैवाल के मध्य सहजीवी संबंध कहलाता है। ऑप्शन है होलोटिज्म, पैरासिटिज्म, सैप्रोफिटिज्म या फिर इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर है हेलोटिज्म।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, पेड़ों की छालों पर उगने वाले लाइकेन को क्या कहते हैं? ऑप्शन है कोर्टिकोल्स, सेक्सिकोल्स, सेक्सटिलिस या फिर परमेलिया। जो लाइकेन पेड़ों की छालों पर उगता है उसको क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं कोर्टिकोल्स। सही उत्तर है कोर्टिकोल्स। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चट्टानी स्तरों पर लाइकेन विकास को क्या कहते हैं? यानी कि जो लाइकेन चट्टानों पर उगते हैं उनको क्या बोलते हैं? ऑप्शन है कोर्टिकोल्स, सेक्सिकोल्स, लिग्निकोल्स या फिर टेरिकोल्स। तो सही उत्तर है सेक्सिकोल्स। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जापान के लोग किस लाइकेन को सब्जी के रूप में खाते हैं? परमेलिया, रोसेला, इंडोकार्पन या फिर कलेडोनिया। तो सही उत्तर है इंडोकार्पन। जो जापान के लोग होते हैं वो इंडोकार्पन को सब्जी के रूप में प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मिर्गी की औषधि किस लाइकेन से प्राप्त होती है? ऑप्शन है लेकोनेरा से, रोसेला से, लोवेरिया से या फिर परमेलिया से। तो इसका उत्तर है परमेलिया से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वनस्पति जगत में निम्नलिखित में से किसको उभयचर कहते हैं? जो जल स्तर दोनों पर रहता है उसको उभयचर बोलते हैं। तो वनस्पति जगत का उभयचर कौन है ऐसा बताना है। ऑप्शन है शैवाल, फंगस, ब्रायोफाइट या फिर टेरिडोफाइटा। सही उत्तर है ब्रायोफाइट्स। जो ब्रायोफाइट्स होते हैं वो जल तथा स्थल दोनों पर पौधे पाए जाते हैं, उनको बोलते हैं ब्रायोफाइट्स पौधे, और वो पादप जगत के उभयचर कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जड़ के स्थान पर मूलाभास पाया जाता है। ऑप्शन है एंजियोस्पर्म में, जिम्नोस्पर्म में, ब्रायोफाइट्स में या फिर टेरिडोफाइट्स में। हमें बताना है कि जो जड़ होती है उसके स्थान पर राइजोइड्स किसमें पाया जाता है, मूलाभास किसमें होता है? तो ये होता है ब्रायोफाइट्स में। उत्तर है ब्रायोफाइट्स। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ब्रायोफाइट्स में सम्मिलित है, बताना है जो ब्रायोफाइट्स होते हैं उसमें क्या आता है। ऑप्शन है लीवर वर्ट तथा फर्न, मोस तथा फर्न, लीवर वर्ट तथा मोस या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर है लीवर वर्ट तथा मोस। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बीजों की प्रकृति किसमें उत्पन्न हुई है? बताना है जो बीज बनते हैं वो सबसे पहले किस पौधे में उत्पन्न हुए थे? शैवालों में, कवकों में, ब्रायोफाइट्स में या फिर टेरिडोफाइट्स में। तो सही उत्तर है टेरिडोफाइट्स। टेरिडोफाइट्स में सबसे पहले बीज बनने शुरू हुए थे।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, जलीय फर्ण जिसमें जैव उर्वरक के रूप में प्रयुक्त किया जाता है, निम्न में से कौन ऐसा जलीय फर्ण है जिसका उपयोग हम जैव उर्वरकों के रूप में करते हैं? साल्विनिया, एजोला, मार्सिला या फिर टेरिडियम। तो सही उत्तर है एजोला। एजोला एक ऐसा जलीय फर्ण है जिसको हम जैव उर्वरक के रूप में यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पुनर्जीवन का गुण होने के कारण निम्न में से किसे मेजों पर सजावट के लिए रखते हैं? ऑप्शन है साइलोटम, लाइकोपोडियम, सिलेजिनेला या फिर सिरे सिरेटोप्रेरिस। तो सही उत्तर है सिलेजिनेला। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसके बीजाणु दवा के रूप में प्रयोग किए जाते हैं? सब बताना है किसके बीजाणु दवा के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। ऑप्शन है लाइकोपोडियम, सिलेजिनेला, साइलोटम या फिर इक्विसेटम। सही उत्तर है लाइकोपोडियम। लाइकोपोडियम के बीजाणु दवा के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसे जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो एजोला। अगला क्वेश्चन, सबसे अधिक क्रोमोसोम किसमें पाए जाते हैं? मनुष्य में, टेरिडोफाइट्स में, हाथियों में या फिर एंजियोस्पर्म में। सबसे अधिक जो क्रोमोसोम पाए जाते हैं वो पाए जाते हैं टेरिडोफाइट्स में। सही उत्तर है टेरिडोफाइट्स। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस वर्ग के पौधों में बीज बनते हैं परंतु बीज नग्न रूप से पौधों पर लगे रहते हैं? ऑप्शन है ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट्स, एंजियोस्पर्म या फिर जिम्नोस्पर्म। सही उत्तर है जिम्नोस्पर्म। जिम्नोस्पर्म ऐसे पौधे होते हैं जिन पर बीज तो बनते हैं किंतु वो नग्न रूप से पौधे पर लगे रहते हैं, कहने से मतलब उन पर पुष्प नहीं आते। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संसार के सबसे लंबे पौधे संबंधित हैं। ऑप्शन है टेरिडोफाइट्स से, द्विबीजपत्रियों से, जिम्नोस्पर्म से या फिर एक बीज पत्री पौधों से। सही उत्तर है जिम्नोस्पर्म से। जो सिकोया होता है वो सबसे लंबा पौधा होता है और वो जिम्नोस्पर्म वर्ग का होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जिम्नोस्पर्म का मेवा किसे कहा जाता है? ऑप्शन है साइकस, सिलेजिनेला, चिलगोजा या फिर कोनिफर। सही उत्तर है चिलगोजा। चिलगोजा जिम्नोस्पर्म का मेवा कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कोरेलाइड जड़ें किस में पाई जाती हैं? चीड़ में, लाइकोपोडियम में, साइकस में या फिर ड्रायोप्टेरिस में। सही उत्तर है साइकस में। जो कोलेराइड जड़ें पाई जाती हैं वो पाई जाती हैं साइकस में।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, सबसे बड़ा बीजांड किस में होता है? बताना है जो सबसे बड़ा बीजांड है वो किसका है। ऑप्शन है कोकस, नीटम, साइकस या फिर पाइनस। तो सबसे बड़ा बीजांड होता है साइकस का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चिलगोजा किससे प्राप्त होता है? ऑप्शन है साइकस से, पाइनस से, सिलेजिनेला से या फिर सिकोया से। सही उत्तर है पाइनस से। जो चिलगोजा होता है वो प्राप्त होता है पाइनस से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, साबूदाना किससे बनाया जाता है? ऑप्शन है साइकस से, पाइनस से, सेड्रस से या फिर जूनिपेरस से। तो सही उत्तर है साइकस से। साबूदाना साइकस से प्राप्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, दमा एवं खांसी के रोगों में काम आने वाली औषधि इफेड्रिन किससे प्राप्त की जाती है? ऑप्शन है साइकस, जूनिपेरस, इफेड्रा या फिर पाइनस। तो इफेड्रिन इफेड्रा से प्राप्त होती है। सही उत्तर है इफेड्रा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन एक जीवित जीवाश्म कहलाता है? लिविंग फॉसिल्स के बारे में बताना है। ऑप्शन है ड्रायोप्टेरिस, साइकस, पाइनस या फिर जिंगो। तो सही उत्तर है जिंगो। जिंगो एक लिविंग फॉसिल्स है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विषाणु क्या है? बताना है विषाणु क्या है। कोशिकीय है, अकोशिकीय है, एक कोशिकीय या फिर बहुकोशिकीय है। जो विषाणु होते हैं वो होते हैं अकोशिकीय। तो सही उत्तर है बी, अकोशीय।